दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक हमलान का तरीका बता रहा हूँ। आप लोग ध्यान से सुनिएगा। यह हमलान का है, ये जोड़ा जोड़ा में बनाने का तरीका है। इसमें आपको दो तीन चीज़ें लेना है, ज़्यादा सामग्री भी ज़रूरी नहीं है। दो तीन चीज़ लेना है, आप इसका आसानी से जोड़ा बना के मार्केट कर सकता है। देखिए, ये जो लेद होता है, लेद धातु, वो तो सबको ही पता है, वो नाइट्रिक पास होता है। उसको नाइट्रिक में डालने से सफ़ेद रंग का पाउडर बनता है। तो उसी को इस्तेमाल में लेना है, तो उससे आपको नाइट्रिक पास माल मिलेगा, जो जोड़ा में आसानी से जोड़ा बनाया जा सकता है। तो आपको क्या करना है, आप लेद लेद धातु लीजिए, फिर टीन लीजिए, टीन धातु, टीन, फिर कॉपर लीजिए। कॉपर कोई साफ अच्छा वाला शुद्ध वाला कॉपर, जो ये मिक्स वाला कॉपर मत मत लीजिए, जो आजकल का मार्केट में जो कॉपर आता है वो सब मत लीजिए, अच्छा वाला कॉपर लीजिए। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक का सामान जहाँ में बिक्री करता है वहाँ जाइए, वहाँ जाके आप वो लोग को बोलिए अर्थिंग, घर का अर्थिंग करना है, अर्थिंग करने के लिए कॉपर का रॉड दो, तो वो लोग आपको देगा, वो प्योर कॉपर होता है, उसको लीजिए। अर्थिंग वाला ऐसे प्लेट टाइप का मिलेगा आपको, उसको लीजिएगा इस्तेमाल में। क्या करिए, तीनों को बराबर वजन लीजिए। अभी थोड़ा बड़ा एक बीकर लीजिएगा, बीकर में नाइट्रिक एसिड डाल दीजिए। नाइट्रिक एसिड डालने के बाद में ये जो तीनों मेटल है, ये तीनों मेटल को छोटा छोटा करके पीस करके ये नाइट्रिक एसिड में डाल दीजिए। <coughs> नाइट्रिक एसिड में डाल के इसको डिजल्व होने दीजिए, रिएक्शन होने दीजिए। और उसमें थोड़ा सा आप जो Gandhak का तेजाब होता है थोड़ा डाल दीजिएगा। अभी आपका सॉल्यूशन आपने कितना बनाया है उस हिसाब से, अगर नाइट्रिक एसिड ज़्यादा है तो 10 एम एल जैसा Gandhak का तेजाब डालिए। अगर एसिड सॉल्यूशन थोड़ा है तो 5 एम एल जैसा इसमें Gandhak का तेजाब डाल दीजिए। और डायरेक्ट मत डाल दीजिए, नहीं तो छींटा गिरेगा। धीरे धीरे करके Gandhak का तेजाब इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद में उसको रिएक्शन होने दीजिए।
और उसको थोड़ा सा गर्म भी कर दीजिएगा, जितना मेटल बचा है वो भी डिजल्व हो जाएगा। उसका बाद क्या करिए, उसको देख लीजिए नीचे में कोई साबुत कुछ मेटल बचा है क्या। साबुत बचा है तो अलग कर लीजिए, अगर साबुत नहीं बचा है तो क्या करिए, पूरा को रेत यंत्र में देके पूरा एसिड को अभी आपको उड़ाना है। अगर एसिड सॉल्यूशन ज़्यादा है तो ऊपर से ऊपर से आप एसिड को थोड़ा हटा सकता है। अगर एसिड सॉल्यूशन ज़्यादा नहीं है, कम है, तो पूरा को उड़ा दीजिए। पूरा को उड़ा देना ज़्यादा अच्छा है, समय लेगा, उड़ा दीजिए। जब पूरा सूख जाएगा, सूख जाने के बाद उसको अलग कर लीजिए। फिर साफ़ सुथरा एक बिगाड़ लीजिए। साफ़ सुथरा बिगाड़ में आप क्या करिए, तीन हिस्सा हाइड्रोक्लोरिक एसिड डालिए और एक हिस्सा नाइट्रिक एसिड डालिए। उसको अभी आपको एक्वा रिजिया बनाना है। एक्वा रिजिया बनाना है आपको। तीन हिस्सा नमक का तेज़ाब और एक हिस्सा सोडा का तेज़ाब उसमें डाल के उसको पंद्रह बीस मिनट ऐसे ही रहने दीजिए, रिएक्शन होने दीजिए। रिएक्शन दोनों में रिएक्शन होगा, दोनों का रिएक्शन होने के बाद में ये जो पाउडर आपने सुखा के रखा है, ये पाउडर को अभी क्या करिए, थोड़ा थोड़ा करके ये एसिड सॉल्यूशन में डालते लीजिए। थोड़ा थोड़ा करके पूरा डाल दीजिए। पूरा जब डाल देगा, पूरा डालने के बाद फिर इसमें आपको जब ये रिएक्शन थोड़ा कमती हो जाएगा तब इसमें फिर आपको गंधक का तेज़ाब थोड़ा डालना है। पाँच एम एल या दस एम एल गंधक का तेज़ाब थोड़ा डाल दीजिए। तब फिर रिएक्शन तेज़ हो जाएगा, फिर रिएक्शन होने दीजिए। फिर जब देखिए रिएक्शन फिर रुक गया, फिर इसको थोड़ा सा गर्म करके एक दो उबाल मार दीजिए। उबाल मारने के बाद पूरा कम्प्लीटली रिएक्शन ख़त्म हो जाएगा। रिएक्शन ख़त्म होने के बाद में उसमें जो भी आपका मेटल होगा, जितना को भी आपको मेटल नाइट्रिक पास बन गया, वो एसिड सॉल्यूशन में आ जाएगा। उसके बाद आप क्या करिए, उसको थोड़ा समय के लिए नीचे उतर के रख दीजिए, ठंडा होने दीजिए। <coughs> ठंडा होने के बाद में उसको सावधानी से ऊपर का एसिड सॉल्यूशन को आप अलग करिए। नीचे में आपको सफ़ेद रंग का पाउडर मिलेगा, उसको मत हिलाइए, उसको हिलाना नहीं है। ऊपर से सिर्फ एसिड सॉल्यूशन को आप अलग कर लीजिए, कोई दूसरा साफ़ सुथरा बिकार में अलग कर लीजिए। अलग करने के बाद में उसमें थोड़ा आप पानी डाल दीजिए, थोड़ा पानी डाल दीजिए। पानी डालने के बाद में अभी आपको क्या करना है, यूरिया, यूरिया खाद जो होता है, जो खेती करने वाला आ, लोग होता है वो इस्तेमाल में लेता है यूरिया खाद। यूरिया खाद इसमें दो तीन चम्मच डाल दीजिए। थोड़ा थोड़ा करके एक एक चम्मच डाल के देखिए, जब झाग निकलेगा तो और एक चम्मच डालिए, फिर जब झाग निकलेगा तो और एक चम्मच डालिए। जब तक झाग निकलते रहेगा तब तक एक एक चम्मच आप डालते रहिए और कुछ स्टिक से हिलाते रहिए, हिलाते रहिए और देखते रहिए। ये यूरिया खाद आपको डालना पड़ेगा, नहीं तो जब फिर इसमें रेता बैठना शुरू होगा तो ये जो नाइट्रिक सॉल्यूशन है ये फिर आपका रेता को फिर डिजल्व कर डिजल्व कर देगा और फिर आपका नाइट्रिक एसिड में घुल जाएगा। इसलिए आपको नाइट्रिक एसिड को वो करना पड़ेगा, न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा, उसको ठंडा करना पड़ेगा। इसलिए यूरिया खाद आपको डालना पड़ेगा। जब आपने यूरिया खाद डाल दिया, डालने के बाद इसमें और थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। पानी डालने के बाद में अभी आप क्या करिए, सोडियम मेटाबाइसल्फाइड लीजिए, दो तीन चम्मच कोई बीकर में डाल के पानी डाल के उसको घोल लीजिए। पूरा जब घुल जाएगा तो ये एसिड सॉल्यूशन में उसको डाल दीजिए, सोडियम मेटाबाइसल्फाइड उसको डाल दीजिए। डालने के बाद में देखिए उसका कलर चेंज हो जाएगा। कलर चेंज होके दूसरा कलर में आ जाएगा। फिर ऊपर से आप क्या करिए, पाउडर भी एक दो चम्मच ऊपर से डाल के फिर कोई लकड़ी से, लकड़ी नहीं कोई स्टिक से हिलाते रहिए। हिला के उसको साइड करके रख दीजिए, दो तीन घंटा के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसका बाद देखिए उसमें रेता बैठना शुरू हो जाएगा, रेता उसमें बैठना शुरू हो जाएगा। उसका बाद क्या करिए, जब पूरा रेता बैठ जाएगा, दो तीन घंटा में बैठ जाता है। अगर आपका पास ज़्यादा समय है तो पूरा रात भर छोड़ दीजिए, ज़्यादा बेहतर होगा, रेता ज़्यादा मिलेगा। उसका बाद ऊपर से साफ, पूरा साफ आपका पानी मिलेगा। ऊपर का साफ पानी को अलग कर लीजिए और नीचे का रेता को हासिल कर लीजिए। हासिल करके उसको सुखा लीजिए। सुखाने के बाद उसको पिघला लीजिए। पिघलाने के बाद जितना मेटल हासिल होगा उस हिसाब से उसमें आप हमलान कर लीजिए। तो ये हमलान का फार्मूला था, बराबर हमलान का। उसमें जितना मेटल आपका हासिल होगा उतना ही आपको असल मिलाना होगा। तो ये आपका मार्केट आराम से हो जाता है। आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये सबसे आसान है हमलान, हमलान का फार्मूला सबसे आसान तरीका का आज मैंने बताया है। अगर किसी को पसंद लगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो इतना ही है, पूरा देखने के लिए धन्यवाद।